Hello and welcome to YouTube channel of ConsoleCoder. इस वीडियो में आज हम देखेंगे super fast trade execution platform. आप इस टूल का यूज़ करके, बेसिकली इस ट्रेड platform का यूज़ करके आप quick entry quick exit कर सकते हो। अगर आपका कोई पोजीशन ऑलरेडी रनिंग है तो उस पोजीशन के अंदर आप एडिशनल क्वांटिटीज़ ऐड कर सकते हो या फिर उस पोजीशन को लाइट डाउन कर सकते हो इन अ सिंगल क्लिक। अगर लेट से कि आपका कोई पोजीशन चल रहा है और आपको उसको राउंड अप या फिर राउंड डाउन करना है तो वो भी आप ईजिली कर सकते हो। वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आप इस, इसको, इस टूल को कैसे यूज़ करना है वो आपको समझ में आ जाए। ये वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे आप सिंगल क्लिक में रोल अप या फिर रोल डाउन कर सकते हो। अगर आपको, आपका कोई स्ट्रैटेजी है, लेट से कि आप स्ट्रैडल सेल करते हो या फिर स्ट्रैंगल सेल करते हो, तो आप राउंड रॉबिन फैशन में उस स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट करवा सकते हो with in a single click. तो आ, चलिए हम स्टार्टिंग से स्टार्ट कर लेते हैं। आ, पहले देख लेते हैं कि इस टूल में क्या-क्या अवेलेबल है। यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड में पोजीशन बुक दिख रहा होगा, जहाँ जिसको मैंने अभी सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पे आपको पोजीशन, आपका जो भी एम टू पोजीशन वगैरह चल रहा होगा आपके अकाउंट के अंदर, वो आपको डायरेक्टली दिख जाएगा। यहाँ पे उसका एम टू एम रहेगा और जो क्वान्टिटी होगा यहाँ पे रहेगा। आपको ऊपर जो दिख रहा होगा रेड कलर के अंदर, वहाँ पे आपको आपका एम टू एम दिखता रहेगा। आ, आ, उसके साइड में आपको आपका अवेलेबल फंड कितना है और उसके बाद आपके पास टोटल अवेलेबल मार्जिन कितना है और प्लस उसका यूटिलाइजेशन कितना परसेंट हुआ है। जैसे कि 0.01% ये पीएनएल है हमारा और इसका यूटिलाइजेशन 0.16% हुआ है। ये टूल आपको वार्न भी करता है, लेट से कि अगर आप 95% से ज़्यादा आपका ट्रेड मार्जिन यूटिलाइज कर लेते हो तो बेसिकली ये चीज़ आपका रेड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अकॉर्डिंगली आप डिसीजंस वगैरह ले सकते हो। राइट हैंड साइड में आपको quick entry के लिए, अ, पैनल मिलेगा जहां पे आप इमीडिएटली एंट्री कर सकते हो और ये पूरा टूल आप कुछ भी मतलब कितना भी क्वांटिटी पंच कर सकते हो, so there is no limit. Order slicing mechanism built in रहेगा, तो आपको जितना भी क्वांटिटी करना है आप इमीडिएटली कर सकते हो। सो let's, अ, पहले स्टार्ट कर लेते हैं हमारे ज़ीरोधा अकाउंट से। तो ये मेरा ज़ीरोधा अकाउंट है जिसके अंदर अभी के लिए कोई भी पोजीशन नहीं है। तो हम वन बाय वन देखेंगे कि किस तरीके से हम काम कर सकते हैं इस टूल का यूज़ करके। सो let's say कि मुझे क्या करना है, Nifty is running at sixteen eighteen thousand six hundred eighty three, तो मुझे यहाँ पे at the money contract add करना है। सो मैं क्या कर सकता हूँ, इस टूल के अंदर आप, कॉन्ट्रैक्ट्स ऐसे भी ऐड कर सकते हो। लेट से कि यहाँ पे मुझे, मैं सेटिंग सेलेक्ट करूँगा कि मुझे कौन सा इंस्ट्रूमेंट चाहिए, निफ्टी लेट से, उसके बाद एक्सपायरी कौन सा चाहिए और उसके बाद जो, आ, प्रोडक्ट टाइप होता है वो मुझे कौन सा चाहिए, एन आर एम एल चाहिए या फिर एम आई एस चाहिए। और उसके बाद मैं यहाँ पे quick, quick entry, quick trade का जो टेबल होगा उसके अंदर मैं डायरेक्टली लिख दूंगा कि मुझे किस इंस्ट्रूमेंट के अंदर ट्रेड करना है। लेट से कि मुझे ट्रेड करना है 18,650 के कॉल के अंदर। सो मैं यहाँ पे लिख दूंगा। जैसे ही मैं ओके सॉरी 18,650 कॉल 650 सी, ठीक है, तो जैसे ही मैं वो इंस्ट्रूमेंट लिख दूंगा इमीडिएटली मेरा स्ट्राइक यहाँ पे लास्ट प्राइस और ट्रेडिंग सिंबल यहाँ पे पॉपुलेट हो जाएगा। ठीक है, अगर मुझे इस पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट के अंदर क्विकली एंट्री लेना है तो मैं डायरेक्टली वो क्वांटिटीज़ यहाँ पे डाल सकता हूँ। लेट से कि मुझे अगर 50 क्वांटिटीज़ ऐड करना है, लेट से वन लॉट ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली 50 करके एंटर कर दूंगा, तो इमीडिएटली मेरा वो ऑर्डर पंच हो जाएगा। अभी आप यहाँ पे दे सकते हो, देख सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे 50 लिख के एंटर कर दिया, इमीडिएटली मेरा ऑर्डर यहाँ पे पंच हो गया और अकॉर्डिंगली जो भी मेरा एम टू एम है वो यहीं पे दिखता रहेगा। चलिए हम ज़ीरोधा के अकाउंट के अंदर जाके देखते हैं, तो यहाँ पे देख लीजिए वही वाला ट्रेड यहाँ पे आ, मतलब रनिंग है जो हमने यहाँ पे पंच किया था। अभी नेक्स्ट देख लेते हैं कि लेट से कि मुझे क्या करना है कि किसी इंस्ट्रूमेंट के इंस्ट्रूमेंट को मुझे सेल करना है। लेट से कि यही वाला चीज़ है, ओके सो नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि किसी स्ट्रैडल के अंदर हम एंट्री कैसे कर सकते हैं। सो लेट से मुझे क्या करना है, आ, एक स्ट्रैडल ऐड करना है, लेट से 18,700 का, 18,700 का कॉल ऐड करना है एंड लेट से कि 18,500 का पुट ऐड करना है। ठीक है, मैंने जैसे ही ये ओके सो लेट से कि हमें क्या करना है, ओके 18,600 का पुट ऐड कर लेते हैं। ठीक है, तो ये स्ट्रैडल सही से बनेगा। ओके, ये भी थोड़ा पास में ही है, तो हम क्या कर लेते हैं 18,650 का पुट ऐड कर लेते हैं और देख लेते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सही है। तो हम क्या करेंगे अभी इसमें मुझे क्या करना है, लेट से कि मुझे फोर्टी टेन थाउजेंड क्वान्टिटी सेल करना है या फिर लेट से कि 40,000 क्वांटिटी मुझे इसमें सेल करना है और इसमें 40,000 सेल करना है। अभी देखिए हमारे पास क्वांटिटी के लिए दो कॉलम है। फर्स्ट वन रहेगा कि अगर हमें ऑर्डर प्रिपेयर करके एग्जीक्यूट करवाना होगा तो हम इस वाले कॉलम का यूज़ करेंगे और क्विकली एंट्री लेना होगा तो इस वाले का यूज़ करेंगे। सो लेट से मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और मुझे एग्जीक्यूट करवाना है, तो मैं बस यहाँ पे सेलेक्ट करवा के इस वाले कॉलम को एग्जीक्यूट के ऊपर प्रेस कर दूंगा। यहाँ पे देखिए लॉगबुक के अंदर आपको दिख रहा होगा कि ये ऑर्डर्स वगैरह पंच हो रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे ज़ीरोधा अकाउंट के अंदर जाके दिखाऊंगा तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यूसली ऑर्डर पंच हो रहे हैं। यहाँ पे एक सेकंड के अंदर आपके 9 ऑर्डर्स तक पंच हो सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आपका सिस्टम और नेटवर्क परफॉर्मेंस। करंटली मैं जो सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ वो I three processor है और मोबाइल इंटरनेट से मैं इसको चला रहा हूँ, ताकि मुझे इस इसकी वजह से मुझे थोड़ा नेटवर्क के अंदर दिक्कत दिखाई देता होगा। यहाँ पे अगर आप execution देखोगे तो ये continuous completely round robin fashion में होगा। लेट से कि हमारा जो फर्स्ट ऑर्डर था हमने यहाँ पे पंच किया था बाइंग साइड में, उसके बाद हमने यहाँ से स्टार्टिंग की है।
फर्स्टली इसने क्या किया है 18,700 कॉल के कॉल को सेल किया है, उसके बाद 650 के पुट को 18700 call then put then call then put. So continuously ये राउंड रॉबिन फैशन में आपका एग्जीक्यूट कर देगा अगर आप यहाँ से एंट्री करते हो तो। लेट्स से कि अगर मेरा कोई प्रीवियस एग्जिस्टिंग पोजीशन चल रहा है और उसको उसी के अंदर मुझे कुछ क्वांटिटीज़ एडिशनली ऐड करना है तो वो कैसे करेंगे, बस आपको ऐड क्वांटिटी के कॉलम के अंदर जाना है और यहाँ पे बस लिख देना है। लेट्स से कि मुझे 50 और क्वांटिटी ऐड करने हैं, सो I will add 50 यहाँ पे। तो जैसे मैंने यहाँ पे 50 करके एंटर कर दिया तो मेरा ऑर्डर पंच हो जाएगा, ठीक है। ओके, सो लेट्स से कि क्या हुआ है उस, देख लेते कि उस ऑर्डर के साथ में क्या हुआ है। Okay, so order has been rejected due to मेरे पास सफिशिएंट फंड नहीं है, ठीक है। अगर आपके पास फंड होगा तो वो पर्टिकुलर ऑर्डर यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। लेट्स से कि मुझे इसी ऑर्डर को यहाँ से कैंसिल करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास दो चॉइसेस है। अगर मुझे पार्शियली एग्जिट करना है तो मैं यहाँ पे क्वांटिटी लिख दूंगा, अगर मुझे कंप्लीटली एग्जिट करना है तो मैं यहाँ पे ई भी लिख सकता हूँ। Let's try with the quantities. So यहाँ पे मैंने 50 कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, एक छोटा सा कोई तो ओके, और यहाँ पे आप quick entry के अंदर मल्टीपल ऑप्शंस है, जैसे कि अगर आप आपको immediate at the money straddle add करना है तो आप एटीएम लिख सकते हो। तो यहाँ पे क्या होगा, automatically at the money straddle add हो जाएगा। लेट्स से कि आपको फर्स्ट, फर्स्ट, OTM straddle चाहिए तो आप वन एस लिख दीजिए ताकि वो आपके लिए यहाँ से वन एस का स्ट्रैडल लेके आए। अगर आप मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करना चाहते हो आप सेम तरीके से यहाँ पे इंडेक्स चेंज कर दीजिए। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि इंडेक्स किस पर्टिकुलर प्राइस पे है और वहाँ पे आप लिख सकते हो डायरेक्टली वैल्यूज़। तो यहाँ पे एंट्री और एग्जिट करना बहुत ही ईजी है। सो लेट्स हम, हम क्या कर लेते हैं, लेट्स से कि हम ये आ, और एक थर्ड स्ट्रैडल लगा लेते हैं यहाँ पे। ओके ओके, फिर निफ्टी में नहीं करना है हमें, निफ्टी देख लेते हैं और निफ्टी के अंदर हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे थ्री एस लगा लेते हैं ताकि थर्ड स्ट्रैडल रहे, उसका प्राइस कम रहे। So let's say this is an instrument 18850 call जो कि अभी थ्री रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे में चल रहा है। मुझे क्या करना है, इसके अंदर हंड्रेड क्वांटिटीज़ ऐड करने हैं तो मैं यहाँ पे बस हंड्रेड लिख दूंगा। अगर मुझे ये यही चीज़ सेलिंग साइड में करना होगा तो मैं यहाँ पे माइनस लिख दूंगा। लेट्स से कि मुझे माइनस फाइव हंड्रेड करना है तो मैंने माइनस लिख दिया। अभी जो माइनस लिखा होगा वो order due to fund issue reject हुआ होगा। और ये एक्शंस जो है ये मिली सेकेंड्स के अंदर परफॉर्म होते हैं, तो यहाँ पे जो भी आप एक्टिविटी करोगे वो 100 मिली सेकेंड के अंदर ही आपका एक्टिविटी आपके अकाउंट के अंदर परफॉर्म हो जाएगा। लेट्स से कि ये अभी ट्रेड रनिंग है और यहाँ पे मुझे क्या करना है और 100 क्वांटिटीज़ ऐड करना है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली 100 लिख के एंटर कर सकता हूँ। सो यहाँ पे देखिए 200 क्वांटिटीज़। अगर मुझे और 100 ऐड करना है तो मैं डायरेक्टली 100 लिख सकता हूँ। लेट्स से कि मुझे यहाँ से अभी 200 क्वांटिटीज़ डिलीट एडिट मतलब सेल करना है तो मैं यहाँ से माइनस टू हंड्रेड कर सकता हूँ इंस्टेंटली। और इसी तरीके से आप इस पोजीशन को बता सकते हो कि राउंड अप करना है या राउंड डाउन करना है। सो लेट्स से मैं यहाँ पे करता हूँ, कहता हूँ कि मुझे ये जो 100 क्वांटिटी है इसमें से मुझे 50 क्वांटिटी राउंड अप करना है, तो मैं 50 करके एंटर कर दूँगा।
करंटली अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये बोलता है कि only sold F N O contracts can be rolled up और डाउन। मुझे यहाँ पे कोई भी सेलिंग साइड में कोई लेग नहीं है तो इसलिए वो अप या डाउन नहीं होगा, लेकिन अगर आपके पास होगा तो वो ऑटोमेटिकली उसको रोल अप या रोल डाउन करेगा। अगर किसी का रिक्वायरमेंट है लेट से कि आपको दो स्ट्राइक से उसको रोल अप करवाना है या फिर रोल डाउन करना है, तो बस आपको ये यूज़ करना है। क्वांटिटी कितना करना है यहाँ पे लिखना है, उसके बाद कॉमा देना है और वहाँ पे बोलना है कि आपको कितने स्ट्राइक से उसको रोल अप या डाउन करना है। So let's say I would like to move ahead with the two legs, two strikes. So मैं यहाँ पे फिफ्टी कॉमा टू कर दूंगा, तो इससे क्या होगा कि इमीडिएटली आपका जो कॉन्ट्रैक्ट होगा उसमें से फिफ्टी क्वांटिटी कट हो जाएगा स्ट्राइक में से, और जो नया, आ, नया कॉन्ट्रैक्ट सॉरी नया स्ट्राइक होगा जो कि दो स्ट्राइक अवे होगा उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट सॉरी उतना क्वांटिटी ऐड हो जाएगा। राउंड डाउन का भी लॉजिक सेम ही होगा, ठीक है। अभी हम नेक्स्ट वाला देख ओके, इसी के साथ में आपको मार्केट प्रोटेक्शन का भी ऑप्शन मिलता है। So let's say I would like to add a market protection of ten and save this thing. So आप यहाँ पे जो भी एक्टिविटी करोगे वो सारा एक्टिविटी विथ मार्केट प्रोटेक्टेड हो जाएगा। सो let's say अगर मैं ये वाला ट्रेड आपको बताता हूँ, इसके साथ लेट से कि मुझे 500 क्वांटिटीज़ बाई करना है, तो मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ तो अगर नीचे देखोगे तो यहाँ पे विथ मार्केट प्रोटेक्शन अभी एलटीपी चल रहा है sixty nine point double five, उसके साथ में ten percent added seventy six point six के ऊपर हमारा लिमिट ऑर्डर पंच हुआ है, ठीक है। तो जो भी आप एक्टिविटी यहाँ पे करोगे वो मार्केट प्रोटेक्टेड भी बन जाएगा। ऊपर ही देखिए पोजीशन बुक के साइड में ही आपको ऑर्डर बुक मिल जाएगा। ऑर्डर बुक के अंदर आपको जितने भी आपके ऑर्डर्स रहेंगे वो सब के सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सो let's say मैं ये वाला जो ट्रेड है इसको एग्जिट कर देता हूँ और यहाँ पे ओके, जो भी आपके ओपन ऑर्डर्स रहेंगे वो सब के सब आपको यहाँ पे मिल, मिल जाएंगे। करंटली uh, इस ट्रेड का, इस टूल का यूज़ करके आप स्टॉप लॉस ऑर्डर या फिर लिमिट ऑर्डर पंच नहीं कर सकते हो, जो कि नए वर्जन्स के अंदर आ जाएगा, जो कि हार्डली एक दस पंद्रह दिन के अंदर वो ऑर्डर मतलब वो वाला पर्टिकुलर चीज़ आपको मिल जाएगा। ऑर्डर बुक के अंदर देख लीजिए कि आपको एग्जीक्यूटेड ऑर्डर्स यहाँ पे मिल जाएंगे और यहाँ पे आपके पेंडिंग ऑर्डर्स मिल जाएंगे। सो let's say हम पेंडिंग ऑर्डर्स कुछ यहाँ पे ऐड कर लेते हैं। लेट्स से this one, हम इसको जाते हैं लिमिट ऑर्डर के साथ में वन रुपीज़ के प्राइस के साथ, और लेट से मैं यहाँ पे चार पांच ऑर्डर पंच कर देता हूँ। अगर आप इस टूल में जाके फिर से देखोगे तो यहाँ पे आपको डायरेक्टली आपके ऑर्डर्स वगैरह मिल जाएंगे। आपका यहाँ पे ऑर्डर मॉडिफिकेशन बहुत ही ईजी है। अगर आपको लेट से कि इसका प्राइस वन रुपीज़ से टू रुपीज़ करना है तो बस यहाँ पे आप टू रुपीज़ लिख दीजिए, आपका प्राइस अपडेट हो जाएगा। लेट से कि मुझे वन रुपीज़ से टेन रुपीज़ करना है तो यहाँ पे आप डायरेक्टली कर सकते हो। और एक फैसिलिटी इसके अंदर आपको ये मिलता है कि आप किसी भी जो प्राइस होता है या फिर स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर हो या फिर स्टॉप लॉस ऑर्डर हो, लिमिट ऑर्डर माने अगर आपका टारगेट ऑर्डर है या फिर एंट्री ऑर्डर है तो आप यहीं से आप बोल सकते हो कि आपको एलटीपी के अंदर कितना मतलब चेंजेस वगैरह करना है या फिर ट्रेल करना है। लेट से अगर मेरा टेन रुपीज़ में ऑर्डर है और मुझे क्या करना है इसके अंदर और टू रुपीज़ ऐड करना है, तो मैं बस क्विक एक्शन के अंदर टू लिख दूंगा और एंटर कर दूंगा। तो यहाँ से क्या होगा, मेरा जो ऑर्डर होगा वो current price plus two rupees के साथ में अपडेट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे ऑर्डर बुक के अंदर जाके देखता हूँ तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे प्राइस आपका ट्वेल्व रुपीज़ कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। सॉरी, तो हम फिर से टूल के अंदर चले जाते हैं। अगर आपको इस ऑर्डर को कैंसिल करना है तो बस आप सी लिख के एंटर कर दीजिए, वो ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा इंस्टेंटली, ठीक है। अगर स्क्रॉल अप करता हूँ तो ये ऑर्डर कैंसिल्ड हो चुका है। अगर फिर से कैंसिल करना है तो कैंसिल। लेट्स से कि मुझे इस ऑर्डर को क्या करना है, मार्केट के ऊपर कन्वर्ट करना है, तो आप यहाँ पे एम लिख सकते हो, एम माने market. So this order has been converted to market now. हम यहाँ पे जाके देख लेते हैं। देखिए ये पर्टिकुलर मेरे, मेरे पास बैलेंस ना होने की वजह से ये ऑर्डर मार्केट में कन्वर्ट नहीं हुआ है। अगर बैलेंस होगा तो वो कन्वर्ट हो जाएगा इंस्टेंटली। नेक्स्ट है यहाँ पे ऊपर देखिए आपको दो बटन्स मिल जाएंगे, cancel all orders and convert all to market. तो आप इस बटन्स का यूज़ करके भी सेम एक्शंस परफॉर्म करवा सकते हो। लेट्स से कि मुझे सारे ऑर्डर्स कैंसिल करने हैं तो मैं बस यहाँ पे प्रेस कर दूंगा तो मेरे सारे ऑर्डर्स इंस्टेंटली कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो इसी के साथ इस टूल का इंट्रोडक्शन, अ, मतलब, अ, कंप्लीट है। अगर आपको इस टूल को यूज़ करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस टूल का, अ, लिंक दे दूंगा, आप डायरेक्टली सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हो। और बस आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बाद एक्सट्रैक्ट करना है। लेट्स से कि मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, इस कुछ ऐसे फोल्डर आपको बनेगा, आप जहाँ पे भी एक्सट्रैक्ट करोगे। उसके बाद आप ईटीसी में जाइए, ईटीसी में आपको एक कॉन्फिग शीट मिलेगा, कॉन्फिग फाइल मिलेगा, उसको ओपन करिए। क्लाइंट आईडी के अंदर आपका क्लाइंट आईडी ऐड कर दीजिए, एपीआई की के सामने आपका एपीआई की और एपीआई सीक्रेट के सामने API secret, that is it. उसके बाद आप टूल का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कोई भी हेल्प रिक्वायर्ड है या फिर कोई भी दिक्कत आता है टूल यूज़ करने में तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं कांटेक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। Thank you, thank you for watching this video. अगर आपको कोई क्वेश्चंस है तो आप डायरेक्टली कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, I will try to answer it all. Thank you, thank you for watching this video.